अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए वो रेसिपी लेकर आए हैं जिसके लिए बहुत लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट की है। वो है परभनी की मज़ेदार Tahari. इसे बनाने के लिए हम आधा किलो गोश्त ले रहे हैं। आप कोई भी गोश्त ले सकते हैं, लेकिन साथ में थोड़ी सी थोड़ी सी चिकनाई भी लीजिए। गोश्त की चिकनाई से Tahari मज़ेदार बनती है। और एक टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट लीजिए, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर लीजिए और नमक हम टेस्ट के हिसाब से लेंगे। आधा कप कटी हुई प्याज लीजिए और एक कप इसमें पानी डालिए और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। और अब प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाइए और चार से पाँच सीटी होने तक हाई फ्लेम पर रखिए और 10 से 12 मिनट इसे लो फ्लेम पर रखकर गोश्त को गला लीजिए या फिर अपने हिसाब से गोश्त को गला लीजिए, ठीक है। और गोश्त गलने के बाद प्रेशर कुकर का ढक्कन खोलिए और इसे चेक कीजिए, ठीक है। तो अब ये हमारा जो गोश्त है वो गल कर तैयार है। जिस पतीले में हमने Tahari बनानी है उसमें हमने आधा कप तेल गरम करना है। और देखिए यहाँ पर तीन टमाटर हैं और उसके बाद दो टेबलस्पून हमने हरा धनिया लिया है और एक कटी हुई प्याज है, दो टेबलस्पून पुदीना है और बारह से पंद्रह हरी मिर्चें लीजिए। अब देखिए हमने प्याज डाल दी, यानी गरम तेल में हमने प्याज डाल दी और प्याज को हम फ्राई कर रहे हैं। प्याज को अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए। यहाँ पर एक टेबलस्पून शाहजीरा रखा है हमने और सात हरी इलायची है और तीन इंच की हमने यहाँ पर दालचीनी ली है, यानी खलमी ली है और हाफ़ टी स्पून हमने यहाँ पर काली मिर्चें ली हैं। तो हम इस त, इस प्याज में हम डालेंगे दालचीनी, हरी इलायची और ये रहे काली मिर्चें और साथ ही हम इसमें शाहजीरा भी ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को एक साथ फ्राई करेंगे। लेकिन साथ में डालेंगे एक टीस्पून से थोड़ी सी कम हल्दी। हल्दी पाउडर हमने इसमें ऐड किया और फिर मीडियम फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे। प्याज थोड़ी सी लाल होने के बाद हमने ये मसाले डाले और साथ में हल्दी डालकर हम इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर रहे हैं और साथ में हमने छः चीरी हुई हरी मिर्चें इसमें ऐड करनी है। साथ ही देखिए हमने हरी मिर्च का पेस्ट भी बना लिया है। जो हरी मिर्चें हमने बताई थी उसमें से हमने आधी हरी मिर्चों को चीर लिया और आधी हरी मिर्चों का हमने पेस्ट बनाया है। अब चीरी हुई हरी मिर्चें भी इसके साथ फ्राई कीजिए और उसके बाद इसमें एक टेबलस्पून हरी मिर्च का पेस्ट डाल दीजिए और एक टेबलस्पून अदरक अदरक लहसुन पेस्ट डाल दीजिए। जिंजर गार्लिक पेस्ट हमने इसमें ऐड किया और उसके बाद सभी चीज़ों को फ्राई कीजिए।
और अब इसमें डाल दीजिए तीन कटे हुए टमाटर। याद रखिए parbhani ki tahari में टमाटर बहुत ज़्यादा लाल ना लीजिए, थोड़े से गदरे गदरे लीजिए क्योंकि ये tahari हरी या पीली रंग की होती है। हाँ, अब देखिए ये है पुदीना और कोथमीर यानी हरा धनिया, हम इन दोनों को इसमें डाल देंगे। हमने इसमें पुदीना डाल दिया और हरा धनिया डाल दिया। पुदीना और हरा धनिया डालकर भी इसे अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और पका लीजिए। Parbhani ki tahari में लाल मिर्च बिल्कुल नहीं डाली जाती है। अब हम इसमें एक टीस्पून नमक डाल रहे हैं और एक टीस्पून हमने ज़ीरा पाउडर इसमें डाल दिया। सभी चीज़ों को तेज़ आंच पर फ्राई कीजिए। अब ढक्कन ढाकिए और धीमी आंच पर इसे पकाइए ताकि टमाटर अच्छी तरह से गल जाएं। ठीक है, नीचे कुछ मसाला लगता भी है तो ढक्कन खोलकर बीच-बीच में इसे चम्मच से इस, इस तरह से बराबर करते रहिए ताकि नीचे ज़्यादा जलने ना पाए। इस तरह से थोड़ा बहुत लगता भी है तो वो आसानी से निकल जाता है। देखिए इस तरह से हमने इसे बार-बार करना है ताकि टमाटर नरम हो जाएं और गल जाएं। अब देखिए एक टेबलस्पून मैं इसमें कसूरी मेथी यानी सूखी मेथी के पत्ते डाल रही हूँ और फिर आधा कप दही डाल दीजिए। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। अब देखिए ये पका हुआ गोश्त है जो हमने अभी गला कर रखा था, उस गोश्त को मिक्स कीजिए और मैं बताती हूँ ये कितनी अच्छी तरह से गला है। अब देखिए मसाले भुने जा रहे हैं, बहुत अच्छी तरह से ये भुने भूनने चाहिए। अगर हम जितना ज़्यादा अच्छा भूनेंगे उतनी मज़ेदार ये tahari बनेगी और इसमें कच्ची कच्ची स्मेल नहीं आएगी। तो इसे हमने इस मसाले को बहुत अच्छी तरह से भूनना है। अब देखिए यहाँ पर आधा किलो चावल हैं, ये मैंने कोलम या सोना मसूरी नॉर्मल वाले चावल लिए। इस कप से ये चावल हो गए ढाई कप और इसी कप से मैं लूँगी पाव कप मसूर की दाल जो होगी इक्वल पचास ग्राम के। तो चावल और मसूर की दाल को मिलाकर धो लीजिए। देखिए ये मसाला अच्छी तरह से बनकर तैयार है। हमने इसे बहुत अच्छी तरह से भूनना है, जितना ज़्यादा भूनेंगे उतनी अच्छी tahari बनेगी। अब इसके बाद इसमें हम डाल देंगे ये गला हुआ गोश्त। गोश्त क्योंकि बहुत अच्छी तरह से गला है इसीलिए हम मसाले को पहले अच्छी तरह से भूनेंगे और उसके बाद ही हम ये गोश्त डालेंगे क्योंकि गोश्त अच्छी तरह से गल चुका है। अगर गोश्त बराबर नहीं गला है तो आप इसमें पहले भी गोश्त डाल सकते हैं और मसाले के साथ पका सकते हैं। ठीक है, तो हमने इसमें गोश्त डाल दिया और गोश्त डालकर हम इसे मसाले के साथ अच्छी तरह पकाएंगे और जब ये पक जाएगा तब हम इसमें थ्री एंड हाफ कप पानी डालेंगे। क्योंकि चावल है ढाई कप इसीलिए मैं इसमें पानी डाल रही हूँ साढ़े तीन कप।
अगर आपको खुली खुली tahari बनाना है तो आप इस हिसाब से पानी डालिए, इसी से tahari बहुत खुली खुली बनेगी। तो हमने साढ़े तीन कप पानी डाल दिया। मसाले को बराबर कीजिए और उसके बाद इसे उबलने दीजिए। तेज़ आंच पर हमें इसे उबालना है। जब ये उबलने लगेगा तब हम इसमें ये चावल डाल देंगे। चावल और मसूर की दाल को सिंपली धो कर डालिए, भिगो कर ना डालिए। तो हमने चावल और मसूर मसूर की दाल को धो कर इसमें डाल दिया और तेज़ आंच पर इसे पकाइए। जैसे ही चावल डालेंगे तेज़ आंच कीजिए और तेज़ आंच पर इसे पकाइए। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा टीस्पून इलायची पाउडर और एक टीस्पून से थोड़ा सा कम गरम मसाला। गरम मसाला पाउडर हमने इसमें ऐड किया और फिर एक नींबू का रस इसमें डाल दीजिए। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। गैस का फ्लेम हाई है, यानी हम तेज़ आंच पर इसे पका रहे हैं। और उसके बाद आप थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं, टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक डाल दीजिए। और आप इसी स्टेज पर डाल सकते हैं थोड़ा सा घी। जब इस तरह से पानी सूखने लगेगा तब आप इसमें थोड़ा सा देसी घी डालिए, tahari का मज़ा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। देखिए अब चावल को बराबर कीजिए और बराबर करके हम इस पर ढक्कन ढाक देंगे। देखिए हम थोड़ा सा इसे चेक कर लेते हैं, अगर ये बरा पकने के करीब हैं तो तभी हम इस पर ढक्कन ढाकेंगे, ठीक है। अब ढक्कन ढाकेंगे और ढक्कन ढाक कर 12 से 15 मिनट इसे धीमी आंच पर पका लेंगे। 12 से 15 मिनट धीमी आंच पर पकने के बाद ये हमारी tahari बिल्कुल तैयार हो जाएगी, यानी खाने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएगी। देखिए कितनी सही तरीके से दम हो गई है सिर्फ 15 मिनट में। देखा आपने कितनी ज़बरदस्त है, खिली खिली है और खुशबू तो बहुत ही बेहतरीन आ रही है, बहुत ही फ्रेश खुशबू है। आप, आप इसे बनाकर ज़रूर देखिए। तो इस, हम इस गर्मा गर्म tahari को सर्व कर रहे हैं। आपको इंशाल्लाह ये tahari बहुत पसंद आएगी। अगर tahari की ये रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो इसे लाइक कीजिए इस वीडियो को और इस वीडियो को अपने ग्रुप्स में शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और हाँ, Instagram पर भी मुझे ज़रूर फॉलो करना और इस रेसिपी के बारे में अपनी राय ज़रूर लिखना। मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार करूँगी। और हाँ, इसे बनाने में कोई भी प्रॉब्लम हो या कोई भी रेसिपी बनाने में आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे ज़रूर बताएं। इंशाल्लाह आपके प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन मैं आपको ज़रूर बता दिया करूँगी। तो चलिए मिलते हैं फिर एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। हाँ, इसे नींबू और प्याज के साथ सर्व किया जाता है और अगर आप चाहें तो इसे दही के रायते के साथ भी सर्व कर सकते हैं। INGREDIENTS की लिस्ट मैंने यहाँ पर दी है, आप इसमें से देख लें।
Thanks for watching.